हम और आप सब लोगों ने देखा है कि एक बार भारती जन्ता पार्टी की सरकार्ड ने नोड़ बंदी के बहाने पूरे देश को लाइन में लगा दिया था कैश को निकालने के लिए अपना पैसा निकालने के लिए हम सब को लाइन में लगना पड़ा था और एक बार फिर भारती जन्ता पार्टी और उनके लोग NRC के माध्यम से लोगों को लाइन में लगाना चाहते हैं जिससे उन्हें अधिकार मिल जाएं एक बार अपना ही कैश निकालने के लिए लाइन में लगना पड़ा और वहीं भारती जन्ता पार्टी दुबारा ऐसा करना चाहती है के अपने अधिकारों के लिए लोग लाइन में लग जाएं आज अर्थ ववस्ता चौपट है बिरोजगारी चरम सिमा पर है किसान के सामने ऐसा संकट कभी नहीं आया जैसा दिखाई दे रहा है इतनी अर्थ ववस्ता कभी नहीं डूबी होगी और या यह कहें कि अर्थ ववस्ता को पूरा का पूरा चौपट कर दिया है महलाएं सुरच्छित नहीं है बेहने हमारी सुरच्छित नहीं है बरोजगार नौजवान रोजगार के लिए भटक रहे हैं इन सबसे ध्यान हटाने के लिए जान बूज़ करके भारती जनता पार्टी ने सिचिजन अमेंडमेंट एक्ट बनाया है एन आर सी जैसी की धमकी बार बार देते हैं और देखिए भारती जनता पार्टी का खेल एक ही तीर से कितने लोगों को दुखी कर दिया नौर्ट इस्ट में सवाल दूसरा है बंगाल में दूसरा है और उत्तब रेज बिहार और पूरे देश में जो लोग निकल करके आए हैं वो नहीं चाहते हैं कि सम्विधान से छेड़ खानी हो जो सम्विधान ने हमें अधिकार दी हैं वो अधिकार हमारे बचें और हमारे मुख्यमंत्री जी तो कमाल के हैं जो धमकी दे रहे हैं उत्तब रेज के मुख्यमंत्री एक बार धमकीनी दी इनों ने सदन में कहा कि ठोको और उसका पड़ाम क्या हुआ कि दिद्धोस लोग की जान चली गई मुख्यमंत्री कह रहे हैं बदला लो जितनी भी उत्तपदेश में जान गई है यह उत्तपदेश के सरकार मुख्यमंत्री जी की भासा की बज़ेश से गई हैं जहां लोग सांती पू ढंग से निकले लोग सांती पू ढंग से अपने अबरोध कर रहे थे यह तो अधिकार हमें मिला है इन अधिकारों से भी बंचित करने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जंता पार्टी है और खासकर उत अब्रेश की सरकार कर रही है समाजवादी पार्टी ने पहले भी ऐसे काले कानून का बरोद किया है लोग समय में भी, राज समय में भी, जनता के बीच में भी और आज भी बिरोध करती है NRC जैसे के पक्षमे समाजवादी पार्टी कभी नहीं हो सकती और ये सब जान बुच करके इसलिए हो रहा है क्योंकि बहुत ही जनता पार्टी की सरकार अस्फल हुई है जो लोग ये नारा देते जो स्क्रीम के पीशे लगा हुई है नारा ये हमारी पुराना सदियों पुरानी बात हजारों साल पुरानी बात जो हमारी पहचान है हमने भारत के लोगों ने जो भी आयो से सुकार किया और भारती जन्ता पार्टी के लोग यही कह करके दुनिया में गर्व करते थे कि हम उस धर्ती के लोग हैं हम उस धर्ती से आते हैं हम उस धर्ती के रहने वाले हैं जहां पर सब को सम्मान मिला हक मिला और सब को बराबरी के साथ देखते हैं पताओ हमारी पनमपरा का क्या होगा दुनिया में क्या मूँ लेकर के जाएंगे आप आज केबल भारत में बिरोध नहीं हो रहा है दुनिया का कोई कौना नहीं बचा जहां बिरोध नहीं हो रहा हो जहमिया के बाद, A.M.U. के बाद दुनिया की कोई इनिवस्टि नी बचिया जहां पर बुरोध not ho gya हो तो ऐसी क्या बात है और वजह साफ है कि जब और्द ववस्ता डूब गई हो किसान की आय दोगनी न कर पारे हो गन्य की कीमत न दे पारे हो जो बकाया है गन्य का वो न दे पारे हो जो गन्ने की कीमत बढ़नी थी वो न दे पारे हों धान की कीमत नहीं दे पारे किसान को आलू की कीमत नहीं दे पारे किसान को और बड़ा दावा करते थे कि हम इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे जिस तमें 370 पे बहुजी तब भी मैंने कहा ये कश्मीर में क्या इन्वेस्टमेंट लाएंगे जब उत्तर प्रदेश जैसे प्रदेश में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आया है हम जानना चाहते हैं कि क्या इन्वेस्टमेंट आया है और जो हालात पैदा देश के कर दिये हैं मल्टी नेशन कंपनियां भी अपना मुनाफ़ा लेकर के भारत से जा रही है कोई इन्वेश्मेंट नहीं आया है ये केवल लोगों का ध्यान अट जाए और जहां तक सवाल धंगों का है धंगा कराने वाले तो सरकार में बैठें है क्या पिछले वर्स लोगों को याद नहीं है कौन लोग कराते थे दंगा और दंगे से लाथ उसी को मिलेगा जो सरकार में रहते हैं इसलिए जान बूश करके भाती जंता पार्टी नफरत फैला रही है लोगों को डरा रही है और कैसे नफरत की दीवाल और बड़ी पैदा हो जाए समाज के अंदर उसकी तैयारी भारती जंता पार्टी कर रही है क्योंकि असली मुद्दों पर भारती जंता पार्टी अस्फल हुई है अगर वीडियो क्लिप देख करके ये चिन्नित कर रही है सरकार के कौन लोग आगे घटना कर रहे थे तो सरकार को वो वीडियो भी देखना चीए जहां पर सांती पूर ढंक से साशन और परसाशन के लोगों ने लोगों के साथ जो अन्याय किया जो शुरुवात की है तोड़ फोड़ की है कई वीडियो ऐसे हैं जो सरकुलेट हो रहे हैं जिसमें पुलिस खुद तोड़ फोड़ कर रही है पुलिस खुद उकसा रही है जहां और प्रदेशों से सूचना आ रही थी दिल्ली से सूचना आ रही थी बंगाल से सूचना आ रही थी क्या उत्ता प्रदेश में नहीं किया है पुलिस ने खुद कई वीडियो सरकुलेट हो रहे हैं जहां पुलिस ने खुद तोड़ फोड़ की है अगर कहना है कि बस जल गई तो हम तो साथ से प्रसाथ से कहेंगे आखिर कार वो बस आई कैसे लाया कौन उसका वीडियो भी तो आपके पास होगा अगर आप गाउं से आते होंगे केवले एक उतारण में दे दू गाउं में किसी भी गरीब का घ़र का काज उसके पास नहीं है हमें लादین वो लोग जो गाउं में रहते हैं नवास करते हैं कितने लोगों के पास अपने जमीन के काज एं अगर आप गाउं से आते होंगे अपने गाउं में पूछिए कितने लोगों के पास अपने कागज हैं गरीब पर कागज नहीं है पता उस सपेरे कहां से लाएंगे जिनकों हम बीन कई बार यहां पर बजवा चुके हैं ऐसे तमाम लोग हैं जिनके पास कागज नहीं है सरकार चाहती है कि नोट बंदी से जिस तरीके से लाइन में खड़ा कर दिया था कैश के लिए उसी तरीके से लोग भी अपने अधिकारों के लिए खड़े हो जाएं लाइन में और तमाम जो सवाले उनको भूल जाएं नफरस इनको लाब मिलता है समाजवादी पार्टी का कारिकम शान्ती पूर धंग से हुआ है समाजवादी कारिकरताओं ने शान्ती पूर धंग से अपनी बात कहने का काम किया धर्णा दिया है अगर किसी ने माहौल विगाड़ा है तो वो सरकार के इस शारे पर सरकार के इसारे पर सब कुछ हुआ है क्या मुख्यमिंत्री की भाषा हो सकती है कि बदला लो ठोको और फिर क्या न्याय केवल जनता के साथ नहीं क्या प्रैस के लोगों के साथ नहीं हुआ क्या वो घटना भूल गया आप जिस प्रतकार ने केवल ये दिखा दिया था या खाना नहीं मिला है भोजन नहीं मिला था क्या प्रतकारों के साथ न्याय नहीं हो रहा क्या एक हाप के हमारे बीच में बेटे प्रतकार साथी के साथ अपमान का काम नहीं हुआ क्या नहीं कहा गया कि डाड़ी नोच ली जाएगी क्या आप वो बातें भूल गए दिवाली और रमजान की वो बातें भूल गए क्या कविस्तान और सम्शान की ये भाशा कौन सी हो सकती आज के जमाने में जहां इंटरनेट बंद कर देते हो के कबड़े से हम बचान लेंगे कौन है क्या आप नहीं जानते डूपती अर्थवस्ता को को जवाब नहीं दे पा रहे हैं नौजमान खड़े हैं लाइन में नौखरी और रोजगार के लिए उनके पास क्या है बताओ को इन्वेस्टमेंट है हो तो बताओ आप पड़ोस का उन्नाओ देख लीजिए दो दो बेटियों ने की जान चली गई किसलिए कि केबल नयाय मांगनी थी दो बेटियों को आदमधा करना पड़ा और दोनों बेटी इस दुनिया को छोड़ चुकी है केबल नयाय के लिए एक बेटी तब बची और तब जाकर अगर सुप्रीम कोर्स को नयाय मिला क्या आप पड़ोस में नहीं देख रहे हैं क्या हो रहा है अब भारती जनता पार्टी के नेताओं के क्या स्टेटमेंट नहीं सुने आपने उनके बड़े नेताओं से लेकर के छोटे नेता क्या नहीं कहते हैं कि एनरसी लागू होगी ये सरकार के इशारे पर जान बूच करके जलाई गए चीज़ें जिससे की आंदोलन और लोगों को डराया जा सके आंदोलन जो हो रहा है ये जान बूच करके किया जा रहा है इसलिए जिससे की आंदोलन नकिया जनता को डराया जा सके लेकिन जनता सांती पूर ढंसे बुरोध करती रही है और लोगतंत्र को बचाने के लिए वो खड़ी रहीगी जनता सरकार ने नोड़ बंदी में क्या उधार रदिया था सरकार ने नोड़ बंदी में क्या कहा था सरकार ने नोड़ बंदी में कहा था कि काला धना जाएगा वर्ष्टा चाया खतम हो जाएगा लेकिन सरकार की बैंकें डूब गई उद्यूपती बरबाद हो गए जी एस्टी में क्या कहा था सरकार ने क्या सब हम भूल गए 370 हटाते समय कहा कि हम कश्मीन में इंवेश्टमेंट लाएंगे वहाँ के लोगों को नौकरी देंगे टूरिजम बढ़ाएंगे कहांगे वह नौकरी कहांगे वह टूरिजम के सब बताओ तपदेश में प्रधान बंति राष्ट पती और नजाने किस-किस ने इंवमेश्टमेंट मीट में शामिल हो कर के भरोसा दिलाया मुं जानना चाहता हूँ किनता इंवश्टमेंट आया है ऑ जिरो इंवेस्टमेंट आया है और जो मल्टिनेशनल कंपनियां हैं वो भी अपना सामान उठा करके भारत से ले करके जाएंगी अब यह सरकार हटाईए जनता से यह अपील है क्योंकि विधायक 2020 खिलने के पूरे मन में हैं नया साल आएगा तो देखेगा विधायक कैसे 2020 खिलने सरकार के साथ अभी इस सदन में तो आपने देखा था उनका गुस्सा और ये 300 विधायक जो नाराज है उस नाराजगी को छिपाने के लिए सब ये बिवार हो रहा है लोगों के साथ इसलिए मुक्षणती जीए ना जान आप उनका वीडियो हर जगह है एवलेबिल है आप पूरा देख लीजिए सासन प्रशासन क्या कर रहा था अमिताब बाच्पेई केवल वहां लोगों को समझाना समझा रहे थी पहले तो अपनी भाषा ठीक करिए वैद बोट तबी मैं जवाब दूँगा जब अपनी भाषा ठीक रखेंगे आप जो दंगा खड़ने वाले लोग है वो सरकार में बैठे हैं संबिदान से छेड़खानी नहीं हो यह सबसे बड़ी आपती है क्या आप चाहते कि प्रेंबल में दुवारा यहां स्क्रीन पे लादू जिसे आप भी पढ़ने आप भी दुश्क को बता दें बहुत सारी सुचना ऐसी मिली हैं जहां लोगों का नहीं पता लग रहा है और जिन लोगों की जान भी गई वो गरीब लोग हैं लगनों का जो जान गई जिस की वो केवल अपने लिए दवाई और खाने का अंतिजाम कर रहा था उसे कहीं ये लगा कि कर्फियू ना लग जाए क्या वो दूसी था उसमें इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये लोग तंत्पे भरोसा करने वाली सरकार नहीं है अभी तो प्रेस के एक ही दो लोगों के सहथ हुआ है अफमान का विवार, मैं जानता हूर, आप मैंसे बहुत सारे लोग हैं जो सरकार को हड़ाना चाहते हैं आप मैंसे बहुत सारे Watch सरकार को तंत्पे बचाना चाहते हैं समय आने पर आप कभी गुस्ता दिखाई देगा मुझे जानता हूं इस बात को लेकिन मुझे जानकारी सदन से मिली है कि बिधायकों नए वर्स पर मन वनाया है 2020 खेलने का और इसी लिए सरकार ध्यान हटाना चाहती है कि आपने सदन में देखा था कि नाराज कितने बैठे थे हम तो समर्थन देने वालों में से हैं अब पूरे जो एफेक्टेड एरिया थे वहां से बहुत से लोगों के परवार से पूरे पूरे लोग उठा लिए गया है देखिए मुसे आपसे अपील है कि आप लोग भी सम्मिधान और देश बचाईए आपका योगदान हमेशा रहा है आगे भी रहे ये जानबूज करके सरकार डराना चाहती है लोगं को नफरत फैलाना चाहती है सरकार तो दोजार साथ का भी जुर्माना देने मुख्यमंत्री जी नहीं जो गोरकपुर में दंगे हुए थे उसका जुर्माना कौन देगा अगर शुरुआत हो तो सरकार अपनी शुरुआत करें मैं फिर एक बार अपील करता हूँ कि जो बात कहनी है बहुत शांती बूर ढंसे जो हमारे लोकतंत को मजबूत करें समाज के तानेवाने को मजबूत करें उसी तरह की बात रखी जाए उसी तरीके के धरने हों VJB को भी बाता है क्या करें वो देश के साथ उन्हें तो इनवेश्मेट लाना था किसानों की हाला ठीक करनी थी क्या distributor करने की रेट बड़ी क्या धान की कीमत मिली क्या आलू की कीमत देपाई सरकार क्या नौ्खरी रोजगार देपाई अरे लोग भवन तो बनाया था समाजवादियों ने था प्रतिमा लग रही है वो प्रतिमा लग रही है बताईए किसके बनाय पर प्रतिमा लगा रहे है हरे कम से कम उनके गवाँ में जहां वो पैदा हुए थे वहाँ एक बना देते थे आक्सपोर्ट जैसी इनिवरस्टी केंब्रिज जैसी इनिवरस्टी बनाते हुआ क्या बडेसुर की तरफ नहीं देखेगी सरकार और वो सरकार जो अंतेसी जो हुआ था विसरजन जिसके पैसे नहीं कर पाई थी सोचिए वो सम्मान करेगी सरकार क्योंकि धोका दे रहे हैं सम्मिल करके जनता को उसमें शामिल दिल्ली बाले भी हो रहे हैं अब तो काम अपना नहीं है उनका क्या लोग भूमर उनका है जिस हॉल में कभी-कभी आप बैठते हैं क्या वो कुर्सी वो लग को लेकर आए थे भूल जाये मैंने तस्वीर देखी है लोग भबन में जिस इन्वेस्टमेंट की बात हो रही थी वो सोफेवी समाजवादी सरकार के समय लाए गए थे उस ही में इन्वेस्टर वो बैठे थे लोग भबन में कि अरे अगर दोसों आ जाएं पचास हमारे ले ले लें सर्मुख्वंत्री बढा लें अपना आपको गिंती नहीं पता है कि आपर नहीं यह बंपर ओफर है नए साल पे 2020 का जब ऐसा सर्प्राइज मिल जाएगा कि आपको पता से जो मुख्वंत्री है हैं वो बन जाएंगे क्या जब आपको पहले सर्प्राइज मिला फिर सर्प्राइज मिल जाएगा वह यह सितारे तारे और नच्छत तो यही कहते हैं हम उन से साब्धान रहेंगे डराने की रादनी नहीं करते हैं वो बिधाएक डरा रहे हैं और वो गिंती जादा बड़ी है हमारे उमर बैठे हैं बीच में यहां क्या पुलिस फेयर है क्या यह पुलिस फेयर है क्या यह पुलिस उत्त प्रदेश की जिस प्रदेश के मुख्यमंत्री है कहते हैं बड़ा ले लो उस प्रदेश की पुलिस फेयर होगी क्या उम्मीद करोगे आप क्या इतना अच्छा भवन बनाया इसलिए क्या नियाए वहां बैठ करके करें लोग इसलिए मैंने कहा कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो पत्थर नहीं फेका करते हैं अगर वो हिसाब किताब दूसरों से मांग रहे हैं तो लोग तंद में तो सरकारे आती हैं और जाती हैं क्या आप नहीं जानते आजम खान साथ क्या क्या हुआ और आप तो जिस शेनल के होंगे क्या आप आठ साड़े आठ बजे मेरे घर पे नहीं गयते बताईए नहीं गयते क्या आप तो जब आठ बजे तुम जग सकते हो सरकार के जगाने से तो कभी साथ बजे भी जग होगे आप लोग तेज तारीक का हमारा कारक्यम था बिजनौर का जौदी चरंसींजी के समान में हम सब लोग इखटे होकर के उनके समाने हों किसांदिवस मना रहे थे लेकिन बताएए कारक्यम कैंसिल कर दिया कागी धारा एक सो चवालेस लागू है तो पच्चिस तारीकों भी धारा एक सो चवालेस लागू होगी क्या हम उस दिन का इंतजार करेंगे क्या धारा 144 के अंदर वो नहीं आते क्या क्या धारा 144 उनके लिए नहीं है क्या धारा 144 केवल विपक्ष लिए है क्या चीज़ हम तो लखनों से लेकर के गए थे लखीमपूर तक कितनी कमजोद धारा 144 थी तोड़ते चले गए जैसे लखीमपूर तक गए और लखीमपूर से बापस आ गए धारा तोड़ते गए धारता तोड़के आ गए तो इसलिए हम आप से सवाल पूछ रहे हैं कि केवल धारा 144 कुछ लोगों के लिए है क्या देश के प्रधान मंतिजी के लिए नहीं है आज कर ग्राउन के हम भर ने बताईए हमारा हौल लवालब भरा हुआ है ये क्या बात हुई हौल भरा हुआ हमारा लवालब क्या आपको नोडबंदी याद नहीं जंता को नोडबंदी याद है समाजवादी लोग ऐसे नहीं होते हैं जैसा आप समझ रहे हो बहुत धन्यवाद आपका